दोस्तों स्वागत है आपका DriveSpark में, मैं हूं प्रमीत और आज हम आए हैं आज जैसलमेर में, जहां पे हम चला रहे हैं ये टाटा की ऑल न्यू अल्ट्रोज। अब ये जो अल्ट्रोज है ये टाटा के पोर्टफोलियो से सेकंड गाड़ी है जो कि टाटा का इम्पैक्ट 2.0 डिजाइन फिलोसफी फॉलो करती है। तो इस वीडियो को देखते रहिए, कहीं मत जाइएगा, क्योंकि हम आपको इस ऑल न्यू अल्ट्रोज के बारे में सब कुछ बताएंगे। तो आइए स्टार्ट करते हैं गाड़ी के फ्रंट एंड से। जैसे कि आप देख सकते हैं इस गाड़ी का डिज़ाइन जो है सामने से काफ़ी यूनिक है। यहाँ पे आपको मिलता है ये पियानो ब्लैक फिनिश में, ये ग्रिल के ऊपर ये जो फिनिशिंग है आप देख सकते हैं, ये पूरा पियानो ब्लैक फिनिश है और ये हेडलाइट टू हेडलाइट जो है पूरा जाता है। उसके ठीक नीचे आपको मिलता है हनी क्रोम ग्रिल, यहाँ पे कुछ क्रोम एक्सेंट्स जो कि अगेन यहाँ पे एक हेडलाइट से कंटिन्यू होता है दूसरे हेडलाइट तक, टाटा का logo right in the centre. And आपको मिलता है यहाँ पे स्लीक लुकिंग हेडलैम्प क्लस्टर, जहाँ पे आपको एक प्रोजेक्टर मिलेगा, एक हाई बीम मिलेगा और एक इंडिकेटर मिलेगा। अब अनफॉर्चुनेटली यहाँ पे LED मौजूद नहीं है कहीं पे भी। हम लोग विश कर रहे थे कि यहाँ पे हो सकता है LED lighting हो पूरी, बट ये पूरा हैलोजन यूनिट है, लो बीम हाई बीम सब कुछ हैलोजन है। यहाँ पे आप देखेंगे नीचे आपको मिलता है DRL जो कि LED है, और यहाँ पे जो है आपको एक फॉग लैंप मिलेगा जो कि अगेन हैलोजन है, और ये फॉग लैंप कॉर्नरिंग लैंप की तरह भी एक्ट करता है। तो अगर आप सामने से देखेंगे दोस्तों तो ये जो गाड़ी है ये इस कलर स्कीम में काफ़ी अच्छी लगती है, जो गोल्डन ब्लैक और जो क्रोम का फिनिश है ये काफ़ी अच्छा लगता है। और ये जो यहाँ पे हुड पे आप ये लाइंस देख रहे हैं ये गाड़ी को सामने से बहुत ज़्यादा मस्कुलर बनाती है। तो अब बात करते हैं गाड़ी के साइड प्रोफाइल के बारे में। तो सबसे पहली चीज़ बोलूँगा इस गाड़ी का डिज़ाइन अब आप अच्छे से नोटिस कर सकते हैं। और मैंने जो आपको स्टार्ट में बोला था कि यहाँ से इसका फ्रंट पे से जो डिज़ाइन है वो थोड़ा यूनिक है, तो आप देख सकते हैं कि इसका जो फ्रंट बम्पर है वो कम्प्लीटली ऐसे स्लोप नहीं होता है, यहाँ से थोड़ा सा अंदर जाता है फिर थोड़ा सा बाहर आता है और अंदर जाता है। तो जो सामने से काफ़ी यूनिक है, साइड से भी आप देख सकते हैं कि इसके जो कैरेक्टर लाइन्स और क्रीजेस हैं ये all the way tail light तक रन कर रहे हैं। यहाँ सामने से नीचे भी आपको लाइन्स और क्रीजेस मिल जाएंगे जो कि गाड़ी के ओवरऑल लुक को काफ़ी एनहांस करता है। आपको ये ब्लैक्ड आउट ORVM मिलेगा, थोड़ा सा क्रोम का प्रेजेंट है यहाँ पे आप देख सकते हैं। ये जो है बाकी क्रोम और कहीं नहीं है, सारा पियानो ब्लैक फिनिश है। जैसे कि आप देख सकते हैं ए पिलर से सी पिलर तक यहाँ पे आपको मिलेगा एक इंडिकेटर। और तो और ये 16 इंच के जो मशीन कट अलॉय व्हील्स हैं ये काफ़ी अच्छे लग रहे हैं इस गाड़ी के साथ। एंड अगर आप यहाँ पे नोटिस करोगे दोस्तों तो जो डोर हैंडल है वो पीछे का अब वो यहाँ पे नहीं है, अब वो सी पिलर पे है। तो आप जैसे ही डोर खोलेंगे, और एक और चीज़ डोर खोलते ही आप नोटिस करेंगे कि इसका जो डोर है वो पूरा 90 डिग्री पे खोलता है। दोनों डोर जो है वो एकदम 90 डिग्री पे खुलते हैं, तो ये काफ़ी यूनिक लगा मेरे को।
तो जैसे कि मैं बोल रहा था दोस्तों, इसमें साइड में उतना ज़्यादा क्रोम प्रेजेंट नहीं है। इसमें जो है ये पियानो ब्लैक फिनिश, आप यहाँ पे पीछे भी देखेंगे जो टेल लाइट है ये ऑल the way यहाँ तक एक्सटेंड होता है और यहाँ पे भी ये पियानो ब्लैक फिनिश दिया गया है। तो ओवरऑल ये जो पेंट्स की दोस्तों मेरे को बहुत ही ज़्यादा अच्छा लगा। ये जो गोल्डन और ब्लैक का फिनिश है, इसमें गाड़ी साइड से भी काफ़ी कूल लगती है। तो आइए अब बात करते हैं गाड़ी के आखिरी पार्ट जो कि गाड़ी का रियर एंड है उसके बारे में। तो आप यहाँ पे देख सकते हैं कि यहाँ पे भी काफ़ी ब्लैक आउट फिनिशेस हैं। अब सबसे पहले बात करेंगे इसके जो टेल लाइट के बारे में। तो आप देख सकते हैं इसका टेल लाइट भी काफ़ी स्लीक है, इसका डिज़ाइन काफ़ी स्लीक है और ये स्मोक्ड आउट जो ब्लैक फिनिश है वो है और इसके चारों तरफ भी ब्लैक पियानो ब्लैक फिनिश है। अब यहाँ देख सकते हैं ये ब्लैक जो है ऑल the way boot के अक्रॉस जा रहा है। आपको यहाँ पे टाटा का लोगो मिल जाएगा, अल्ट्रोज लिखा मिल जाएगा। अब ये दोनों चीज़ों को छोड़ के आप देख सकते हैं क्रोम कहीं भी नहीं प्रेजेंट है, काफ़ी ब्लैक्ड आउट फिनिश है गाड़ी पे चारों तरफ। और ये T और R के बीच में आपको मिल जाएगा रिवर्स पार्किंग कैमरा, यहाँ पे आपको मिलते हैं रिवर्स पार्किंग सेंसर्स और इसका जो रिवर्स पार्किंग कैमरा है उसमें आपको एक्टिव गाइडलाइन मिलता है जो कि आपको गाड़ी को अच्छे से और टाइट पार्किंग स्पेस पे पार्क करने में एब्सोल्युटली हेल्प करता है। आपको यहाँ मिलता है rear wiper along with a washer. यहाँ पे आपको देखिए यहाँ पे ब्रेक लाइट के लिए LED strip दी गई है जो कि जैसे आप ब्रेक पेडल हिट करेंगे ये जल जाएगा। आप यहाँ से पीछे से नोटिस नहीं कर सकते, बट आप अगर साइड से देखेंगे तो इसको एक हल्का सा स्पॉइलर टाइप का इफेक्ट दिया गया है ऊपर की तरफ, जो कि ऐसे ऊपर की तरफ जा रहा है। पीछे से उतना क्लियरली दिखता नहीं है, लेकिन साइड से काफ़ी नोटिसेबल है। अगर बात करें रियर की तो बात करते हैं बूट की भी। तो आपको यहाँ पे ये टाटा के लोगों के ठीक नीचे एक बटन दिया गया है, इस बटन को आप दबाते ही ये बूट खुल जाएगा। आपको थोड़ी सी मेहनत करनी है बूट को खोलने के लिए, अपने आप ये बूट नहीं खुलता है। और आप देख सकते हैं काफ़ी जगह है यहाँ पे लगेज रखने के लिए। अभी थोड़ा सामान रखा हुआ है और सामान भी आ सकता है। अगर आपको इससे भी ज़्यादा सामान रखना है तो आप रियर सीट फोल्ड कर दीजिए और आपके पास काफ़ी जगह हो जाएगी सामान रखने के लिए। अब बूट बंद करने के लिए यहाँ पे एक स्कूप दिया गया है, इसको आप ऐसे करके बूट बंद कर सकते हैं। जो बूट लिड है वो बहुत हल्का तो नहीं है और लेकिन उतना भारी भी नहीं है, मतलब कहीं बीच में है। थोड़ी सी मेहनत लगेगी बूट लिड को बंद करने के लिए। लेकिन गाइज ओवरऑल अगर आप नोटिस करेंगे कि ये जो फिनिशिंग है ये गोल्डन और ये ब्लैक और जो ओवरऑल है गाड़ी पीछे से भी बहुत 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 अच्छी लगती है। तो अब हम आ चुके हैं ड्राइविंग सीट पे अल्ट्रोज की, और जैसे कि मैं सबसे पहले बोलना चाहूँगा कि ये गाड़ी में काफ़ी स्पेस है। आप जैसी गाड़ी एंटर करोगे आप नोटिस करोगे कि गाड़ी में काफ़ी स्पेस है, काफ़ी स्पेशियस है, हेडरूम, नी रूम सब कुछ है इस गाड़ी में। मतलब बाहर से ये गाड़ी थोड़ी सी छोटी दिख सकती है, लेकिन जैसे ही आप अंदर बैठेंगे पता नहीं क्यों लेकिन काफ़ी जगह है इस गाड़ी में। तो चलिए सबसे पहले बात करते हैं इसके स्टीयरिंग व्हील के बारे में। तो जो स्टीयरिंग व्हील है वो काफ़ी अच्छा है, काफ़ी ग्रिप अच्छा है स्टीयरिंग व्हील में। ये रैप्ड स्टीयरिंग व्हील है और इस पर जो स्टीयरिंग माउंटेड कंट्रोल्स है वो काफ़ी अच्छे हैं। आपको राइट हैंड साइड पे जो है क्रूज कंट्रोल वगैरह के फंक्शन मिल जाएंगे और लेफ्ट हैंड साइड पे आपको इंफोटेनमेंट और वॉल्यूम बटन और मोड बटन, कॉल उठाना, कॉल रखना, वॉइस कमांड, इन सब के बटन मिलेंगे। अब इसमें एक और चीज़ दिया गया है, बेसिकली जो गाड़ी का हॉर्न होता था वो बीच में होता था, अब यहाँ पे दोनों एंड पे जहाँ पे आप ये 10 और 2 o'clock पे आपको ये हॉर्न का बटन दिया जाएगा। बेसिकली 10 o'clock, 10 और 2 नहीं, ये 9 और 3 o'clock पे आपको हॉर्न का ये स्विच दिया गया है। तो आप बेसिकली आपके अंगूठे से आप हॉर्न बजा सकते हैं आप ऐसे करके, तो वो एक काफ़ी कन्वीनियंट फीचर हो जाता है। आप स्टीयरिंग व्हील से आपको बार बार हाथ हटा के यहाँ पे रखना नहीं पड़ता है बीच में। बात करें इसके इंफोटेनमेंट सिस्टम की, तो यहाँ पे इसको मिलता है एक 7 इंच का इंफोटेनमेंट सिस्टम जो कि टच स्क्रीन है। टच काफ़ी अच्छा है, काफ़ी रिस्पॉन्सिव है इसका टच। और उसके ठीक नीचे आपको मिल जाएंगे यहाँ पे बटन्स जो कि अगेन इंफोटेनमेंट सिस्टम को कंट्रोल करने के लिए। अगर आप टच स्क्रीन नहीं यूज़ करना चाहते हैं तो यहाँ पे भी बटन्स है जिससे आप यूज़ कर सकते हैं। और उन बटन्स के ठीक नीचे आपको मिल जाएगा क्लाइमेट कंट्रोल। तो यहाँ पे ये ऑटो क्लाइमेट कंट्रोल है जिसमें से आप काफ़ी चीज़ें कर सकते हैं। यहाँ पे ये ऑटो है, यहाँ पे आपको ठीक उसके नीचे मिल जाएगा एक चार्जिंग सॉकेट, एक यहाँ पे मिल जाएगा 12 वोल्ट का एक चार्जिंग सॉकेट जहाँ पे आप चार्जर डाल सकते हैं, और एक USB pen drive के लिए या फिर आपके फ़ोन चार्ज करने के लिए जगह भी दी गई है। काफ़ी जगह है चीज़ें रखने के लिए, जैसे कि यहाँ पे ठीक नीचे इसके सेंटर कंसोल में आपको एक जगह दी गई है जहाँ पे अपना फ़ोन या फिर वॉलेट रख सकते हैं। फिर यहाँ पे भी एक कबी होल दिया गया है जहाँ ये देख रहे हैं मेरा हाथ कितना अंदर तक जा रहा है, ये काफ़ी डीप है और यहाँ पे भी आप वॉलेट या अपना फ़ोन रख सकते हैं। इसके ठीक ऊपर आपको मिल जाएगा स्टार्ट स्टॉप का बटन। यहाँ पे आपको कुछ तीन बटन्स मिलेंगे, तो ये तीन बटन्स में एक है फॉग लैम्प का जो कि फ्रंट फॉग लैम्प है, एक है रियर फॉग लैम्प का और दूसरा वाला है ऑटोमेटिक स्टार्ट स्टॉप का। तो ये सब जो चीज़ें हैं ये गाड़ी को काफ़ी अच्छी बनाती है और काफ़ी प्रीमियम बनाती है। अब अगर फिट एंड फिनिश क्वालिटी की बात करें तो यहाँ पे आप देख सकते हैं कि ये जो फिट अंदर की जो मतलब फिट एंड फिनिश क्वालिटी है, प्लास्टिक दी गई है, बट वो प्लास्टिक काफ़ी अच्छे मटेरियल का है। दरवाजे पे थोड़ा बहुत सॉफ्ट टच मटेरियल यूज़ किया गया है, बट ओवरऑल जो फिनिश है, जो कलर कॉम्बिनेशन है, जो कि ये सिल्वर ब्लैक और जो ब्रश एल्यूमिनियम का है वो काफ़ी अच्छा है। अब इसके जो दरवाजे हैं वो आप देख सकते हैं एकदम 90 डिग्री पे खुलते हैं ऐसे करके सीधे। अब ये पता नहीं अच्छी बात है कि नहीं, बट मैं ये फीचर पहली बार देख रहा हूँ। और काफ़ी जगह है मतलब आपको घुसने के लिए, आपको मतलब ऐसा नहीं होता है दरवाज़ा मोस्टली अगर ज़्यादा ज़्यादा खुलता है तो यहाँ तक खुलता है, लेकिन इसके दरवाजे आप देखिए एकदम 90 डिग्री के लिए खुलता है। आपको यहाँ पे ORVM के कंट्रोल मिल जाएंगे, यहाँ पे पावर विंडो के कंट्रोल, और यहाँ पे जो है आपको चाइल्ड लॉक मिलेगा जो कि पावर विंडो के लिए है। और यहाँ पे आपको म्यूजिक सिस्टम मिल जाएगा जिसमें 6 स्पीकर लगे हैं और काफ़ी ब्रिलियंट म्यूजिक सिस्टम है हरमन के, जो कि JBL से है और बहुत ही अच्छा। इसका जो फिर ये AC के चारों तरफ आप देख रहे हैं यहाँ पे ब्रश एल्यूमिनियम फिनिश मिल जाएगा और यहाँ पे डैशबोर्ड पे आपको एक डुअल टोन डैशबोर्ड मिलेगा जो कि ओवरऑल गाड़ी का अंदर का लुक जो है काफ़ी एनहांस कर देता है। तो ये थी दोस्तों इसका फ्रंट सीट। आइए चलते हैं अब रेयर पे और मैं उसके बारे में आपको और बताऊंगा। तो अब हम आ चुके हैं गाड़ी के रेयर सीट पे और ये जो सामने वाली सीट है ये मेरे हाइट के हिसाब से एडजस्ट करी गई है। मैं एक 6 फुट 2 इंच का बंदा हूँ और आप उस हिसाब से अंदाज़ा लगा सकते हैं कि उसके बाद भी ये सीट को पीछे करने के बाद, एडजस्ट करने के बाद मेरे पास कम से कम एक 1.5 या फिर 2 इंच की जगह बची है नी रूम के लिए और हेड रूम भी जो है वो काफ़ी डिसेंट है। तो आप पीछे बैठ के आपको बिल्कुल भी क्लॉस्ट्रोफोबिक नहीं फील करेंगे, आप बिल्कुल भी मतलब पैर ऐसा नहीं हो रहा है कि लड़ा जा रहा है आगे सीट से, और चार जो है लंबे बंदे भी आराम से बैठ के जा सकते हैं इस गाड़ी में।
और एक चीज़ मैं बोलना चाहूँगा, ये जो डोर है आप दोस्तों, ये जो आप वहाँ पे एक स्कूप कटा हुआ देख रहे हैं वो बेसिकली डोर हैंडल है। इसमें ट्रेडिशनल डोर हैंडल जैसे लगा होता है वैसे नहीं है, सी पिलर पे मौजूद है। और यहाँ पे आप डोर पे देखिए, यहाँ पे सॉफ्ट टच मटीरियल जो है ये काफ़ी हद तक यूज़ किया गया है यहाँ पे। और ये जो कलर कॉम्बिनेशन है, ये जो सिल्वर ब्लैक और ये जो ब्रश एल्यूमिनियम का है, ये काफ़ी अच्छा लगता है। आगे वाली डोर पर भी है, पीछे वाली डोर पर भी है। यहाँ पे आपको स्पीकर मिलता है और यहाँ पे आपको मिलता है दो बॉटल होल्डर, जो कि एक 1 लीटर का बॉटल और एक आधी लीटर बॉटल रखने की जगह है। अब अगर आपको गाड़ी के लेफ्ट हैंड साइड से राइट हैंड साइड पे शिफ्ट करना है, क्योंकि उधर या फिर इधर कोई मतलब दरवाज़ा खोलने की जगह नहीं है, या तो दीवार है या तो पेड़ है या फिर कीचड़ है या कुछ है, तो आपको अगर शिफ्ट करना हुआ तो आप बड़े आसानी से देख सकते हैं, आप यहाँ से वहाँ शिफ्ट कर सकते हैं, because इसका फ्लोर जो है वो कम्प्लीटली फ्लैट नहीं है, बट हिंड्रेंस नहीं है यहाँ पे बीच में, क्योंकि इसमें ट्रांसमिशन टनल है नहीं, फ्रंट व्हील ड्राइव कार है ये, तो उसके वजह से shifting from left to right is really easy. आपको यहाँ पे पीछे दो एसी वेंट्स मिल जाएंगे, जहाँ पे जो है यहाँ पे एक ब्लोअर का स्पीड आप एडजस्ट कर सकते हैं। तो इससे क्या होता है कि जो रियर कैबिन है काफ़ी गर्म दिन पे बहुत जल्दी कैबिन ठंडा हो जाता है, इसके एसी काफ़ी अच्छा है। उसके ठीक नीचे आपको मिलेगा 12 वोल्ट का सॉकेट और उसके ऊपर आपको एक स्लॉट मिलेगा जहाँ पे आप सॉकेट पे फ़ोन लगा के आप फ़ोन को रख सकते हैं ताकि फ़ोन चार्ज हो जाए। अगर आप 4 लोग जा रहे हैं तो आप ये सेंटर आर्मरेस्ट जो है डिप्लॉय कर लीजिए। यहाँ पे आपको कप होल्डर्स नहीं मिलेंगे सेंटर आर्मरेस्ट में, बट ये जो मटीरियल दिया गया है ये काफ़ी कुशनी है और इस पर आप आराम से रिलैक्स करके बैठ सकते हैं। दोस्तों एक चीज़ मैं बताना चाहूँगा कि बाहर से जो है ये गाड़ी भले छोटी दिखती हो, लेकिन एक बार आप इस गाड़ी में अंदर बैठेंगे तब आपको रियलाइज़ होगा कि इस गाड़ी में कितनी जगह है।
तो दोस्तों अब हम वापस आ चुके हैं ड्राइविंग सीट पे टाटा अल्ट्रोज के, और अब मैं आपको बताऊंगा, ये गाड़ी चला के दिखाऊंगा और ये बताऊंगा कैसी चलती है, क्या माइलेज है, परफॉर्मेंस है। तो सबसे पहले एक इंजन ब्रीफ देता हूँ आपको। तो जो अभी गाड़ी हम लोग चला रहे हैं ये एक 1.5 लीटर टर्बो चार्ज डीजल इंजन से पावर होता है, जो कि एक 4 सिलेंडर इंजन है और जो 90 bhp निकालता है और 200 Nm of torque. So and इसी में आपको एक पेट्रोल वेरिएंट भी मिलता है इसका, जो कि एक 1.2 लीटर नेचुरली एस्पिरेटेड इंजन है। It's a 3 cylinder petrol engine जो कि 85 bhp of power and 113 Nm of torque निकालता है। अब बात करते हैं इस गाड़ी की जो कि है डीजल, जो कि हम अभी चला रहे हैं। तो ये जो गाड़ी है दोस्तों, ये गाड़ी आपकी मतलब इसमें जो इंजन लगा है वही इंजन आपको टाटा नेक्सॉन में भी मिलता है। और क्योंकि नेक्सॉन हम लोगों के पास थी काफ़ी टाइम से एक लॉन्ग टर्म के हिसाब से, तो हम बता सकते हैं कि वो इंजन काफ़ी अच्छा है, काफ़ी रिलायबल है। और तो और इस इंजन की सबसे ख़ास बात है कि ये 1.5 लीटर है और इसका माइलेज जो है वो बहुत ही अच्छा है दोस्तों। अब वो नेक्सॉन की अगर बात करें तो हम लोगों को सिटी में उसमें कुछ 17-18 का माइलेज मिल रहा था और हाईवे पे हम लोगों ने 22 से 23 का माइलेज निकाला है। I am talking with AC। इसमें दोस्तों हम लोग एक्सपेक्ट कर रहे हैं वो सेम चीज़, क्योंकि ये वही 1.5 लीटर इंजन है जो कि आपको नेक्सॉन में मिलता है। और अभी अभी MID screen में हम लोगों को 12.5 का माइलेज दिखा रहा है, जबकि हम लोगों ने अभी अभी ट्रिप किया है गाड़ी को कुछ 7 या 8 किलोमीटर के रेंज पे हम लोगों ने ट्रिप किया था ज़ीरो पे, तो उसने कैलिब्रेट किया एंड अभी वही 12.5-13 तक अभी धीरे धीरे बढ़ रही है माइलेज। तो मतलब ये नोटिफाई करता है कि आगे जाके मतलब अगर हाईवे पे आप चलाएंगे तो आपको माइलेज अच्छी खासी मिलेगी। हम लोग ये एक्सपेक्ट कर रहे हैं क्योंकि सेम इंजन है जो कि नेक्सॉन में था, तो हम लोग एक्सपेक्ट कर रहे हैं कि इसको वही माइलेज फिगर्स के अगर अराउंड अगर इसने दे दिया then nothing like it, तब तो ये गाड़ी मतलब कुछ ज़्यादा ही अच्छी है। एंड ये जो इंजन का रिस्पॉन्स है, this engine is really powerful engine. City में इसमें जो है आपके 5 गियर है। I wish ये जो 1.5 लीटर वाला डीजल इंजन है इसमें आपको एक 6 गियर का मतलब एक 6 स्पीड मैनुअल होना चाहिए था, because उसमें क्या है आप 6 गियर पे लगा के आप आराम से 2000 से 2500 RPM के बीच में आप क्रूज कर सकते हैं, 80 से 100 के बीच में। उससे होगा ये कि आपको और ज़्यादा माइलेज मिलेगा because engine पे स्ट्रेस कम हो जाएगा। इसमें बेसिकली 1.5 लीटर सेम इंजन है, लेकिन गियर बॉक्स जो है जैसे नेक्सॉन में 6 स्पीड है, तो इसमें जो है 6 स्पीड नहीं है, इस पर 5 स्पीड है, बट ये गियर बॉक्स काफ़ी अच्छा है। अब बात करते हैं थोड़े कंफर्ट फीचर्स के बारे में। तो सबसे पहले मैं जो बताना चाहूँगा, ये जो स्टीयरिंग व्हील है एक फ्लैट बॉटम स्टीयरिंग व्हील है जो कि ओवरऑल गाड़ी के स्पोर्टीनेस को सिग्निफाई करता है। तो ये जो फ्लैट बॉटम स्टीयरिंग व्हील है काफ़ी अच्छा लगता है और ये स्टीयरिंग व्हील है भी अच्छा because काफ़ी चंकी लुकिंग स्टीयरिंग व्हील है और इसमें जो है ये काफ़ी ग्रिप मतलब काफ़ी मोटा स्टीयरिंग व्हील है। और यहाँ पे जो 10 o'clock और 2 o'clock पे आपको ये सपोर्टर्स दिए गए जहाँ पे आप अपना अंगूठा रख सकते हैं आराम से ड्राइव करने के लिए। इंफोटेनमेंट सिस्टम तो है ही, इसमें 7 इंच का इंफोटेनमेंट सिस्टम और टच स्क्रीन है, काफ़ी अच्छा है। टच काफ़ी सेंसिटिव है, ऐसा नहीं कि लैग है टच में या कुछ। सामने इंस्ट्रूमेंट क्लस्टर वो भी डिजिटल और एनालॉग का एक कॉम्बिनेशन है, जो ज़्यादा डिजिटल की तरफ है। एनालॉग जो है आपका सिर्फ स्पीडोमीटर है, बाकी सब कुछ आपका डिजिटल है। दोस्तों मेरी तरफ से एक बहुत बड़ा थम्स अप।
तो दोस्तों ये थी टाटा की ऑल न्यू अल्ट्रोज जो कि हम लोगों ने चलाई है और हम लोग को गाड़ी काफ़ी अच्छी लगी, काफ़ी पसंद आई। तो अगर आपको ये गाड़ी अच्छी लगी और ये वीडियो अच्छा लगा है तो प्लीज़ इसे लाइक करिए, शेयर करिए और हमारे सारे सोशल मीडिया चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर करिएगा। अगर आपको इस गाड़ी के बारे में कुछ और जानना है तो प्लीज़ कॉमेंट सेक्शन में मेंशन कर दीजिए और हम लोग उसका रिप्लाई आपको तुरंत दे देंगे। अब तक के लिए मैं प्रोमित चैनल करता हूँ। See you next time, thank you so much for watching.